Hello guys, welcome to the channel the Adhiraj classes. स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइज आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं ratio and proportion की अपनी थर्ड क्लास की। और इस क्लास के लिए मैं आपको बता दूं कि जितने भी बच्चों को मिक्सचर वाले क्वेश्चंस में डाउट रहता है, आज उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम आपको दो मेथड बताएंगे। एक होगा आपका बेसिक मेथड, जो बेसिक है जिसको सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड आपका एडवांस मेथड रहेगा, ठीक है। तो जल्दी से शुरू करते हैं अपनी क्लास को और लेते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन को। हाँ, एक चीज और बता दूं मैं आपको, ratio and proportion. देखिए ratio अपने आप में एक कॉन्सेप्ट भी है और एक मेथड भी है। तो जो आपका एडवांस मेथड है वही आपका ratio मेथड रहेगा, उसी से हम सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो जितने भी आज की वीडियो में टेन क्वेश्चंस रहेंगे दोनों तरीके से आपको बताऊंगा, बेसिक मेथड से भी एडवांस मेथड से भी। जिन्हें मिक्सचर के क्वेश्चंस आते हैं वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई अपनी दूसरी स्टडी आप कीजिए, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, लेते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, a solution contains acid and water in the ratio one is to three. एक सॉल्यूशन है उसमें एसिड और वाटर है आपके, एसिड एंड वाटर किस ratio में है ये आपके वन इज टू थ्री में ये आपके हैं। आगे क्या कह रहे हैं, how much water should be subtracted from this thirty litre solution. ये जो पूरा सॉल्यूशन है ना, ये पूरा थर्टी लीटर का सॉल्यूशन है। इसमें से आप कितना वाटर सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी इसमें से आप कितना पानी कम करेंगे ताकि जो नया ratio बन जाए वो कितना हो जाए आपका थ्री ratio सेवन आपका हो जाए। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है, क्वेश्चन समझ में आ गया आपको। पानी में से हमें कुछ कम करना है, कितना कम करेंगे ये आपसे पूछा है, ठीक है जी। वाटर में से आपको कुछ सब्ट्रैक्ट करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने बेसिक मेथड की। बेसिक से कैसे सॉल्व करेंगे इसको, देखिए बिल्कुल सिंपल है। टोटल सॉल्यूशन ये कितने लीटर का है, टोटल ये थर्टी लीटर का सॉल्यूशन है। आप मुझे बता सकते हैं उसमें एसिड कितना होगा? एसिड और वाटर आपके वन इज टू थ्री के ratio में है, तो मैं कह सकता हूं एसिड होगा वन बाय फोर और ये कितना होगा, ये होगा आपका थ्री बाय फोर, ठीक है जी। ये वन एंड थ्री है, डेनोमिनेटर के लिए हमने इनको प्लस कर लिया, ठीक है, one by four and three by four. Thirty का वन बाय फोर निकालिए, ये कितना आएगा आपका सेवन पॉइंट फाइव लीटर। यानी कि इस थर्टी लीटर के सॉल्यूशन में सेवन पॉइंट फाइव लीटर क्या होगा, एसिड होगा। वाटर कितना होगा भाई, थर्टी में से सेवन पॉइंट फाइव को माइनस करेंगे, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव लीटर आपका वाटर होगा। कुछ पानी कम हमने किया है, ठीक है, कुछ पानी कम हमने किया और जो नया ratio हमारे पास आ जाता है वो आता है आपका थ्री ratio सेवन। तो मैं कह सकता हूं three by ten and seven by ten आपका न्यू ratio है ये, ठीक है जी। इसे हमने फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लिया। अब जो आपका आंसर निकलेगा वो कहां से निकलेगा, आपका आंसर इस वाली साइड से निकलेगा, लेफ्ट वाली साइड से, जो एसिड वाली साइड है जिसमें आपका कोई भी चेंज नहीं हुआ है, यहां पर कोई चेंज नहीं है भाई। एसिड पहले जितना था उतना ही रहेगा, हमने कम क्या किया है, हमने कम किया है आपका वाटर।
तो देखिए यहाँ से हम इसका आंसर निकालते हैं। पहले एसिड कितना था? 7.5 लीटर, और अभी उसका नया ratio क्या हो गया है? वो हो गया आपका थ्री बाई टेन। तो मैं कह सकता हूं जो पूरा सॉल्यूशन होगा उसका जो थ्री बाई टेन है वो कितना है? वो 7.5 लीटर है। इस चीज को यहां पे ध्यान से समझ लीजिए, जो पूरा सॉल्यूशन है उसका जो थ्री बाई टेन होगा वो 7.5 लीटर होगा, क्योंकि एसिड में कोई चेंज नहीं हुआ है। तो x की वैल्यू हमारी यहां से निकल के आ जाती है, ये 10 इधर मल्टीप्लाई में जाएगा, 3 इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई आपके पास 25 लीटर। ये आ गया आपका नया सॉल्यूशन, यानी ये जो नया सॉल्यूशन होगा ना ये 25 लीटर का होगा। पहले कितने लीटर का था? पहले आपका 30 लीटर का था। तो कितने कम हो गए? ये कम हो गए आपके 5 लीटर कम हो गए। ये कम क्या हुआ है? ये आपका वाटर कम हुआ है। तो आपका ऑप्शन सी यहां पे सही हो जाएगा। So 5 litre is your correct answer. समझ गए आप? ये आपका बेसिक मेथड है, आपका हर जगह अप्लाई होगा, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे इससे। अब बात करते हैं अपने एडवांस लेवल की, जिसे हम कह सकते हैं आपका ratio मेथड। Ratio अपने आप में एक कॉन्सेप्ट भी है और अपने आप में एक मेथड भी है बच्चों, ठीक है जी। चलो क्वेश्चन को बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाऊंगा आपको। पहले ratio क्या था? पहले ratio था आपका वन इज टू थ्री। अब नया ratio क्या हो गया है? ये हो गया आपका थ्री ratio सेवन। ये किसका ratio है? ये आपका एसिड है, ये आपका वाटर है, ठीक है जी। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान दीजिए, मैंने अभी आपको एक बात कही कि वाटर को इन्होंने कम किया है, ये वाली साइड को इन्होंने कम किया है, लेकिन आपका एसिड तो सेम रहना चाहिए। तो देखिए एसिड यहाँ पे सेम नहीं है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, तो इसको सेम कर लीजिए। कैसे सेम कर सकते हैं भाई? यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे वन है। अगर मैं इधर तीन की मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो ये हो जाएगा आपका थ्री, और थ्री की थ्री से करेंगे ये हो जाएगा आपका नाइन। तो आपकी न्यू ratio आ गई। तो अब देखिए हमारे एसिड बराबर हो गए हैं, ठीक है। पुराने सॉल्यूशन में एसिड थ्री यूनिट था, नए सॉल्यूशन में भी एसिड थ्री यूनिट है। वाटर आपका कम हो रहा है, पहले नाइन था अब सेवन हो गया है। तो कितने यूनिट कम हुआ वाटर? वाटर आपका टू यूनिट कम हुआ है, ठीक है जी। लेकिन इस यूनिट की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी, बहुत सिंपल है। ये जो अभी हमने नई ratio बनाई है ना, ये थ्री ratio नाइन, ये किसकी है? एसिड एंड वाटर की ओल्ड ratio है। तो देखिए तीस लीटर का पूरा सॉल्यूशन है, तो मैं कह सकता हूं नौ और तीन बारह, बारह यूनिट की वैल्यू कितनी है? वो तीस है। तो आपको दो यूनिट की वैल्यू निकालनी है। बारह यूनिट की वैल्यू है तीस, दो यूनिट की वैल्यू निकालनी है आपको। तो बारह को अगर मैं सिक्स से डिवाइड करता हूं तो टू यूनिट आता है, तो इधर भी सिक्स से डिवाइड कर देता हूं। तो बारह को सिक्स से डिवाइड किया टू यूनिट, और इसकी वैल्यू कितनी आ गई? थर्टी को सिक्स से डिवाइड करेंगे यानी कि पांच लीटर। यानी कि ये जो दो यूनिट कम हुए हैं इनकी वैल्यू क्या है? पांच लीटर है। तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो दोनों मेथड मैं आपको बताऊंगा हर किसी क्वेश्चन में, तो सारे क्वेश्चंस को, एक एक क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से समझना, ठीक है जी। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। अब सेकंड क्वेश्चन आप वीडियो को कुछ सेकंड के लिए पॉज कर दीजिए और इस क्वेश्चन को आप खुद सॉल्व करके देखिए। अगर आपको बेसिक मेथड से करना है बेसिक से कर लो, अगर आपको एडवांस मेथड से करना है एडवांस मेथड से कर लो, जो आपको इजी लगता है। मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा, आपको जिससे समझ में आता है आप उससे करो, मैं आपको लेकिन दोनों मेथड समझाऊंगा, ठीक है जी। चलिए सेकंड क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं। आज solution contains acid and water in the ratio two ratio seven. Same first वाला क्वेश्चन है, बस मैंने इसमें डिजिट चेंज की है ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। आगे कह रहे हैं how much water should be added to this 45 litre solution to make it five ratio nineteen. तो देखिए मैं इसको आपके लिए एडवांस मेथड से करके दिखाता हूं, ठीक है, क्योंकि बेसिक मेथड मैं आपको कई बार समझा चुका हूं, एडवांस मेथड आपके लिए सीखना जरूरी है। तो बात कर रहे हैं हम यहां पर एसिड और वाटर की, इनकी ओल्ड RATIO क्या है, वो है आपकी two and seven, two ratio seven. New ratio क्या है, ये है आपकी फाइव RATIO नाइनटीन। हमने क्या ऐड किया है, हमने वाटर को ऐड किया है, हमने यहां पर कुछ प्लस किया है यहां पर, ठीक है, और यही आपको निकालना है कि हमने यहां पर कितना वाटर ऐड किया है। तो ये टोटल सॉल्यूशन आपका 45 लीटर का है, ठीक है जी। तो ये सारी चीजों को मैंने maths की फॉर्म में लिख दिया है। अब देखिए क्या चीज चेंज नहीं होगी, हमारा एसिड चेंज नहीं होगा बच्चों, तो एसिड को हम बराबर कर देते हैं। बराबर करने का प्रोसेस क्या है, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू एंड फाइव का या तो आप एलसीएम ले लीजिए या फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहां पर इधर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों तरफ फाइव से और इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए आप टू से, ठीक है, तो आपकी ये डिजिट्स बराबर हो जाएंगी। तो मैं इधर फाइव की मल्टीप्लाई करने वाला हूं, तो ये हो जाएगा आपका टेन और ये हो जाएगा आपका थर्टी फाइव, क्योंकि सात पंजे पैंतीस होता है। अब ओल्ड RATIO का हमारा कोई काम नहीं होगा तो मैं इसे यहां से हटा रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। यहां पर हम किसकी मल्टीप्लाई करेंगे, यहां पर हम करेंगे टू की मल्टीप्लाई, तो फाइव टू ज़ा टेन, उन्नीस की दो से होगी यानी अड़तीस, इसको भी मैं यहां से हटा देता हूं। अब देखिए हमारे एसिड बराबर हो गया, यहां पर भी टेन है और यहां पर भी टेन है। वाटर पहले थर्टी फाइव यूनिट था, अभी थर्टी एट यूनिट हो गया है, तो कितने यूनिट बढ़ गया है भाई, तीन यूनिट बढ़ गया, बढ़ गया ना तीन यूनिट। तो तीन यूनिट की वैल्यू आपको बतानी है कि वाटर कितना बढ़ा है। तो अब यहां पे ध्यान दीजिए, दस और पैंतीस ये टोटल मिला के कितना होता है, फोर्टी फाइव यूनिट, ठीक है। फोर्टी फाइव यूनिट का जो सॉल्यूशन था उसकी वैल्यू क्या थी आपकी फोर्टी फाइव लीटर, ठीक है जी। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई, वन लीटर आई, तो थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तीन लीटर होगी, यानी हमने पानी कितना ऐड किया है, तीन लीटर पानी हमने ऐड किया है, आपका आंसर आ गया। तो ये आपका एडवांस मेथड है, बिल्कुल सिंपल मेथड है, RATIO मेथड इसको हम कहते हैं।
अब बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि सर आप बेसिक मेथड भी बता दीजिए। भाई देखो, एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, जिनको बेसिक मेथड समझ में आता है वो एडवांस मेथड को स्किप कर देना, ठीक है जी। चलो बेसिक मेथड की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका टोटल 45 लीटर का सॉल्यूशन है। इसमें दो चीजें हैं आपकी, एक आपका एसिड है और एक आपका वाटर है। एसिड का फ्रैक्शन क्या होगा आपका, दो बटे में नौ, ठीक है जी। वाटर का फ्रैक्शन क्या होगा, सेवन अपॉन में नाइन। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है सेकंड स्टेप में। अब इनकी न्यू वाली फ्रैक्शन भी बता दीजिए। न्यू फ्रैक्शन होगी आपकी पांच बटे में उन्नीस और पांच चौबीस, उन्नीस बटे में चौबीस, ठीक है जी। यहां पर हमने कुछ वाटर को ऐड किया है, ठीक है, तो आपका एसिड तो सेम रहेगा, लेकिन एसिड पहले था कितना, वो था आपका two by nine. Two by nine किसका, 45 लीटर का आप टू बाय नाइन निकाल लीजिए, तो नौ पंजे पैंतालीस, पांच दूनी दस, दस लीटर आपका निकल के आ गया। एसिड पहले 10 लीटर था, तो वाटर कितना था आपके लिए जनरली बता रहा हूं, आप 45 में से 10 को माइनस करेंगे यानी आपका 35 लीटर पहले वाटर था, ठीक है जी। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब आप इसको नए वाले फ्रैक्शन को ले लीजिए। X का जो आपका नया सॉल्यूशन है, x का पांच बटे चौबीस, जो भी आपका नया सॉल्यूशन है वो टोटल जितना भी है उसका पांच बटे चौबीस कितना है, वो आपका 10 लीटर है। अब यहां से सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल लीजिए, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, x की वैल्यू आ गई आपकी 48 लीटर। यानी जो नया सॉल्यूशन होगा ना उसकी टोटल क्वांटिटी क्या होगी, 48 लीटर होगी। पहले कितनी थी, पहले 45 लीटर थी, अभी 48 हो गई है, तो कितनी बढ़ गई, 3 लीटर बढ़ गई। वो 3 लीटर क्या बढ़ी है, आपका वाटर बढ़ा है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो गाइज ये दोनों मेथड हैं, आप इनको अच्छे से रट लीजिए, समझ लीजिए। मैं बहुत ही आसान तरीके से और आसान भाषा में आपको समझा रहा हूं। गाइज एक चीज और, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट करिए, फीडबैक अपना जरूर दिया करो, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हम, थर्ड क्वेश्चन पे। क्या कह रहे हैं आपसे, a vessel contains 50 litre mixture of sugar and water in which percentage of sugar is 40%. How much sugar should be added to it so that percentage of sugar becomes 60%? बढ़िया क्वेश्चन है, मैंने आपको इस तरह के क्वेश्चन पहले भी कराए हैं परसेंटेज में, तो इस तरह के क्वेश्चन को सेम उसी मेथड से सॉल्व करते हैं। पहले आपको बेसिक मेथड बता देते हैं, ठीक है जी। तो बेसिक मेथड हमारा ये कहता है टोटल ये 50 लीटर का सॉल्यूशन है, इसमें दो चीजें हैं आपकी, एक है आपकी शुगर, सेकंड है आपका वाटर। शुगर कितने परसेंट है, शुगर 40% है, तो वाटर कितने परसेंट हुआ, वाटर आपका 60% हुआ। अब ये कह रहे हैं इन्होंने कुछ शुगर को ऐड किया है, तो आपका जो नया मिक्सचर हो जाता है उसमें चीनी हो जाती है आपकी 60%, ठीक है। तो आपका वाटर कितना रह गया, आ, वाटर आपका रह गया 40%, ठीक है जी। तो पहले ये निकाल लीजिए कि शुगर टोटल पहले है कितनी एक्चुअल में, 40% है, 40% किसका, 50 का, तो 50 लीटर का 40% कितना होगा, ये होगा आपका पांच चौक बीस, यानी कि 20 लीटर आपकी शुगर है। 20 लीटर आपकी शुगर है तो वाटर कितना है? वाटर आप 50 में से 20 को माइनस करेंगे, यानी कि 30 लीटर। अब देखिए आपका आंसर कौन सी साइड से निकलेगा आपको पता होगा, जिस साइड में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। भाई वाटर वाली साइड में कोई चेंज नहीं हो रहा है तो आपका आंसर इसी वाली साइड से निकलेगा। तो कैसे निकालेंगे? आप ये लीजिए न्यू वाले परसेंटेज को। एक्स का जो 40 परसेंट है, जो आपका न्यू सॉल्यूशन होगा उसका 40 परसेंट कितना है? वो है आपका 30 लीटर, क्योंकि वाटर में आपका कोई भी चेंज नहीं है। तो बस इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। जीरो से आपकी जीरो कैंसिल हो गई, चार एकम चार, ये हो गया आपका 25 पे कैंसिल, यानी एक्स की वैल्यू आ गई पच्चीस या पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव लीटर। यानी कि जो न्यू सॉल्यूशन होगा वो टोटल 75 लीटर का होगा। पहले कितने लीटर का था भाई? पहले तो 50 लीटर का था, तो कितना बढ़ गया? 25 लीटर बढ़ गया। क्या बढ़ा है ये? इन्होंने क्या मिलाने के लिए कहा था? इन्होंने कहा था चीनी मिलाई जाएगी। तो चीनी इन्होंने कितनी मिलाई? यानी 25 लीटर चीनी मिलाई गई। तो बेसिक मेथड से आ गया आपका आंसर। अब करते हैं अपने एडवांस मेथड को। एडवांस मेथड आपका कौन सा मेथड है? आपका ratio मेथड ही आपका एडवांस मेथड है। तो देखिए इसमें हमें सिर्फ ratio की जरूरत होती है। यहां पर हम दो चीजों की बात कर रहे हैं, शुगर की एंड वाटर की। पहले शुगर कितनी थी? 40% थी, और पानी कितना होगा? यानी 60%। तो 40 और 60 का आप ratio बनाएंगे, ये आएगा आपका टू इस टू थ्री। ठीक है जी, आप इसे समझ सकते हैं 40% and 60%। Sugar and water का आप ratio बनाएंगे, 40 60 का ratio टू ratio थ्री आ गया। अब नई अगर हम बात करते हैं, जब चीनी मिलाई दी जाती है तो नई चीनी का प्रतिशत हो जाता है 60%। तो इस चीज़ को मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, 60% आपकी शुगर हो गई, तो वाटर कितना है आपका? 40%, ये न्यू वाली है, तो इसका ratio बनाइए, ये 20 से कैंसिल हो जाएंगे, थ्री ratio टू, तो न्यू ratio आ गई आपकी थ्री ratio टू। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है। जो परसेंटेज में चीज़ें दी गई थी उन्हें हमने ratio में लिख लिया है। अब यहाँ पर मिलाया क्या गया है? यहाँ पर कुछ शुगर मिलाई गई है। क्या चीज़ नहीं चेंज होगी? आपका वाटर चेंज नहीं होगा। लेकिन भाई यहाँ तो चेंज हो रहा है, पहले तीन था यहाँ पे दो हो रहा है, तो इसको बराबर कर लो। बराबर कैसे करेंगे? आप इधर टू की मल्टीप्लाई कर दो, उधर थ्री की मल्टीप्लाई कर दो। तो देखिए बराबर कर देते हैं हम। यहाँ पर हमें टू की मल्टीप्लाई करनी है, तो ये हो जाएगा आपका फोर और ये हो जाएगा आपका सिक्स। ओल्ड वाले को मैं मिटा देता हूं, ठीक है जी। यहां पर हम किसकी मल्टीप्लाई करेंगे? यहां पर हम करेंगे थ्री की, तो ये हो जाएगा आपका नाइन और ये हो जाएगा आपका सिक्स, तो बराबर हो गए। यानी कि वाटर में कोई भी चेंज नहीं है। किसमें चेंज आया है? शुगर में चेंज आया है। कितने यूनिट का चेंज? पहले चार यूनिट शुगर थी, अभी हो गई है नाइन यूनिट। तो टोटल कितने यूनिट का डिफरेंस आया? आपके पांच यूनिट का डिफरेंस आया। पांच यूनिट शुगर हमने ऐड की है। अब इस पांच यूनिट की वैल्यू निकाल लो। छः और चार ये होता है आपका दस। दस यूनिट की वैल्यू हमें पता है कितनी? पचास लीटर है, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हुई? पांच लीटर हुई। तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? फाइव इंटू फाइव यानी ट्वेंटी फाइव लीटर, यानी ट्वेंटी फाइव लीटर शुगर उसमें ऐड किया गया है। तो एडवांस मेथड भी आपका बिल्कुल सिंपल मेथड है, बशर्ते आप इसकी प्रैक्टिस करें, ठीक है जी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे आ गए हम। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में?
The ratio of the incomes of A and B is five ratio eight. A और बी की इनकम का ratio फाइव ratio एट है and the ratio of their expenditure is one ratio two, और उनके जो खर्च है उनका ratio क्या है, वन ratio टू है। If at the end of the year each saves rupees eight hundred, अगर साल के अंत में हर कोई कितना सेव करता है, आठ सौ रुपये बचाता है, then find the income of A. आपको एक ही इनकम निकालनी है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आपका दोनों मेथड से हो जाएगा, लेकिन बच्चों को ये इजी किसमें लगता है, इजी बच्चों को लगता है बेसिक मेथड में, क्योंकि मैंने आपको एक चीज़ बता रखी है, आपकी जो इनकम होती है वो किस चीज़ से मिलकर बनती है, आपके सेविंग्स और एक्सपेंडिचर से मिलकर बनती है। या तो आप पैसे को सेव करेंगे या फिर आप खर्च करेंगे, दो ही काम आप लोग कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, सिंपल इनको मान लीजिए फाइव एक्स और एट एक्स, फाइव एक्स और एट एक्स एक्चुअल में उनकी इनकम है। अब ये आगे कह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति आठ सौ रुपये बचाता है, तो अगर हम इनकी सेविंग को माइनस कर देते हैं, आठ सौ रुपये अगर हम माइनस कर देते हैं तो हमें इनके एक्सपेंडिचर का ratio मिल जाता है, वो है आपका वन ratio टू। अब सिंपली यहाँ से सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल लीजिए। तो कैसे निकालेंगे, पांच दूनी दस और आठ एकम आठ, यानी two x is equal to आठ दूनी सोलह, सोलह सौ में से आठ सौ गए यानी आठ सौ। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको शॉर्ट में सिंप्लीफाई कर दिया है, तो x की वैल्यू आ जाती है आपको यहाँ पे चार सौ। ठीक है, तो हम इससे पूछा क्या है, हमसे पूछा एक ही आय आपको बतानी है, तो एक ही आय बता दीजिए। x की वैल्यू फोर हंड्रेड आई है, एक ही आय है फाइव एक्स, तो पांच चौक बीस यानी दो हजार रुपये दिया है आपको। Yes, option C will be correct. समझ गए आप गाइज। इस क्वेश्चन को हम एडवांस मेथड से भी कर सकते हैं, ठीक है, आगे आपको सिखाऊंगा कि कैसे होगा, लेकिन ये बिल्कुल सिंपल है एडवांस मेथड से भी। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहे हैं आपसे, a mixture contains milk and water in the ratio three ratio two. एक मिक्सचर है उसमें क्या है, मिल्क एंड वाटर है थ्री ratio टू में। On subtracting ten litres of water, दस लीटर जब पानी को हमने कम किया, the ratio of milk and water becomes nine ratio five. नया ratio आपके पास क्या आता है, नाइन ratio फाइव आ जाता है। तो find the quantity of milk in the original mixture. आपको मिल्क की क्वांटिटी बतानी है ओरिजिनल मिक्सचर में, पहले मिल्क की क्वांटिटी क्या थी ओरिजिनल मिक्सचर में, वो आपको बतानी है। तो देखिए इसको मैं न्यू मेथड से ही आपको करके दिखाता हूं। पहले आपकी क्या थी, वो थी आपकी थ्री ratio टू, ये बात कर रहे हैं मिल्क एंड वाटर की। फिर हमने क्या किया, इसमें से यहां से हमने दस लीटर पानी कम कर दिया, माइनस कर दिया हमने टेन लीटर वाटर हमने कम कर दिया, तो हमारे पास नया ratio आ जाता है नाइन ratio फाइव। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब देखिए हमने वाटर को चेंज किया है, भाई मिल्क तो आपके सेम रहने चाहिए, तो मिल्क को मैं इक्वल कर लेता हूं। तो कैसे करेंगे भाई, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे थ्री है, अगर मैं इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो आपके इक्वल हो जाएगा मिल्क, तो इधर थ्री से मल्टीप्लाई होगी तो ये हो जाएगा आपका नाइन, इधर भी थ्री से करनी पड़ेगी तो ये हो जाएगा आपका सिक्स। इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ, ठीक है, ओल्ड वाले को मैं हमेशा हटा रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। अब हमारा मिल्क बराबर हो गया है, मिल्क पहले जितना था उतना ही रहेगा। अब वाटर आपका चेंज हो गया है, पहले सिक्स था, अब वो हो गया फाइव। तो वाटर में कितने यूनिट का चेंज आया? वाटर में आया आपका एक यूनिट का चेंज। सिक्स में से फाइव को किया, यानी एक यूनिट का चेंज आया। अब हमें एक यूनिट की यहाँ पे वैल्यू दी है, दस लीटर टोटल चेंज आया है, तो एक यूनिट की वैल्यू हो गई आपकी टेन लीटर। अब क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है? आपसे तो ये पूछा है find the quantity of milk in the original mixture. Original mixture में मिल्क की क्वांटिटी आपको बतानी है, तो वो थी आपकी नाइन यूनिट। तो एक यूनिट की वैल्यू है टेन लीटर, नाइन यूनिट की वैल्यू क्या आ गई आपके पास नब्बे लीटर, यानी ये आपका आंसर हो गया। समझ गए आप? इस क्वेश्चन को आप अपने बेसिक मेथड से भी कर सकते हैं, जो मेथड आपको इजी लगे वो कर लीजिए। कोई डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है जी। चलिए गाइज अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। और लाइक एंड कमेंट जरूर करते रहिए, और अगर कोई डाउट है तो वो भी पूछ लीजिए। चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन पे आ गए हम अपने। सिक्स्थ क्वेश्चन एक बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, हर बच्चा इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएगा, ये मेरी गारंटी है। अगर आप कर पाते हैं वेल एंड गुड। चलिए बताता हूं क्या करना है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन को रीड करते हैं। A bucket contains a mixture of two liquid A and B. एक बकेट है, उसमें दो मिक्सचर हैं ए एंड बी, ठीक है, और किस PROPORTION में है ये? थ्री RATIO फोर में है। If 21 litre of the mixture is replaced by 25 litres of liquid B. अब इस चीज को ध्यान से समझना, इस वाली लाइन को। ये कह रहे हैं इसमें से इन्होंने 21 लीटर मिक्सचर को निकाल लिया, जो भी मिक्सचर था, जो भी उसकी क्वांटिटी थी, उसमें से 21 लीटर को निकाल लिया और उसके बदले में इन्होंने 25 लीटर लिक्विड डाला बी, यानी जो बी लिक्विड है उसको 25 लीटर डाल दिया। तो आपको आगे क्या पूछा है, then the ratio between two liquid becomes one ratio three. जो नई RATIO बन जाती है वो वन RATIO थ्री बन जाती है। Find initial quantity of the mixture. आपको इनिशियल क्वांटिटी बतानी है मिक्सचर की। इस क्वेश्चन को मैं दोबारा एक्सप्लेन करना चाहूंगा क्योंकि काफी बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। भाई देखिए, पहले थ्री RATIO फोर में आपका एक मिक्सचर था, इसमें से इन्होंने 21 लीटर निकाल लिया। भाई जो भी इन्होंने निकाला है उसके बाद आपकी RATIO थ्री RATIO फोर ही रहेगी। अब इन्होंने क्या करा, इसमें 25 लीटर ये बी वाला मिक्सचर डाल दिया। जो बी वाला मिक्सचर है ए एंड बी, ये बी वाला 25 लीटर डाला और नया मिक्सचर बन जाता है आपका, और उसमें RATIO क्या है वन RATIO थ्री। तो I think अब आपको क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो इस क्वेश्चन को भी मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगा, ये सारी चीज हम यहां से हटा देते हैं। देखिए पहले बिल्कुल बेसिक मेथड से समझिए ताकि आप जो प्रोसेस है उसको समझ जाएं। तो मैं मान लेता हूं जो पहले आपका मिक्सचर है उसमें जो क्वांटिटीज रही होंगी ए और बी की, वो है आपकी three x and four x, यहां से मैंने मान लिया, ठीक है जी। अब आगे इन्होंने क्या कहा है, 21 लीटर मिक्सचर निकाला गया है। भाई जो मिक्सचर निकाला गया है वो थ्री Ratio फोर में ही निकाला जाएगा। तो 21 लीटर को 21 लीटर को अगर मैं थ्री Ratio फोर में स्प्लिट करता हूं तो ये कितना होगा आपका, सात तिया इक्कीस यानी तीन तिया नौ और बारह लीटर। यानी 21 लीटर मिक्सचर को हमने ए और बी में स्प्लिट कर दिया, यानी ये इसी Ratio में निकलेंगे। तो इसमें से 9 को माइनस कर दीजिए, इसमें से 12 को माइनस कर दीजिए, क्योंकि 21 लीटर मिक्सचर निकाला गया है तो ए का 9 लीटर रहा होगा और बी का 12 लीटर, इन दोनों को मिला के आपका 21 लीटर बनता है। अब ये क्या कह रहे हैं, ये निकालने के बाद ऐड क्या क्या किया गया, बी को ऐड किया गया, कितना, 25 लीटर, तो 25 बी में हमने ऐड कर दिया। अब जो भी आपका नया मिक्सचर बनता है उसमें Ratio क्या बनता है आपका, वन अपॉन में थ्री, यानी वन Ratio थ्री। तो इस चीज को आई थिंक आपने नहीं समझा है तो वीडियो को जरा सा सा पीछे करके देख लीजिए, आप समझ जाएंगे। अब इसको हमें कुछ नहीं करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो देखिए थ्री एक्स माइनस नाइन और यहां से कितना बनेगा आपका फोर एक्स, ये माइनस और प्लस को सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा आपका प्लस का थर्टीन। ठीक है जी। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, तो निकाल लेते हैं हम, तीन तिया नौ और चार एकम चार, यानी ये आ गया आपका five x, five x is equal to नौ तिया सत्ताईस और तेरह एकम तेरह, सत्ताईस और तेरह ये हो गया आपके चालीस। तो x की वैल्यू क्या आ गई, x is equal to eight. अब अगर हमारी x की वैल्यू आ गई है तो बहुत सिंपल है हमारे लिए, हमसे पूछा है प्रारंभिक मिश्रण की मात्रा बतानी है हमें। तो प्रारंभिक मिश्रण कितना होगा, three x plus four x, A और बी अगर हम दोनों को जोड़ते हैं तो सेवन एक्स हमारा टोटल मिक्सचर होगा। x की वैल्यू आ गई आपकी एट, यानी सेवन इंटू एट यानी कि सात अट्ठे छप्पन लीटर का आपका टोटल मिक्सचर रहा होगा। सो ऑप्शन डी यहां पे सही हो जाएगा। तो ये बिल्कुल बेसिक मेथड से आपको हमने समझा दिया है और आप समझ भी गए होंगे। अब हम बात करते हैं अपने सेकंड मेथड की, Ratio मेथड से हम इसको निकालते हैं। कैसे निकालेंगे, ध्यान से समझना। पहले था ए और बी की अगर हम बात करते हैं तो पहले ये थ्री Ratio फोर में था, इसके बाद हमने यहां से 21 लीटर को निकाल लिया। ठीक है जी। तो नया Ratio क्या रहा होगा भाई, थ्री Ratio फोर ही रहा होगा, क्योंकि इसमें तो कोई चेंज नहीं आएगा। अब आगे ये कह रहे हैं इसमें इन्होंने ऐड किया 25 लीटर बी प्लस में 25 लीटर इन्होंने ऐड किया, तो नया मिक्सचर क्या हो जाता है, वन Ratio थ्री हो जाता है। यहां तक आपको समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन में आपके दो पार्ट हैं, एक तो ये वाला पार्ट है और एक आपका इधर है। ये आपका फर्स्ट पार्ट है, ये आपका सेकंड पार्ट है। इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए भाई आपका ए तो कुछ भी चेंज नहीं होगा, ए पहले थ्री था, यहाँ पे वन हो गया है, तो हमें इसे बराबर करना पड़ेगा ना भाई। बी में हमने ऐड किया है, ए में तो कुछ भी ऐड नहीं किया, तो हम इसे यहाँ पे बराबर कर लेते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर ये थ्री है, यहाँ पे ये वन है। अगर मैं इधर दोनों तरफ तीन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये हमारे ए इक्वल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे तीन से कर दिया, एक की तीन से हो गई, यहाँ पे हो जाएगा आपका नाइन। ठीक है जी, तो आपका ए बराबर हो गया क्योंकि ए आपका सेम रहेगा। तो हमने एडिशन कितना किया है, फोर और नाइन, यानी हमने पाँच यूनिट का हमने एडिशन किया है। ठीक है जी, और पाँच यूनिट की हमें वैल्यू दी गई है ट्वेंटी फाइव लीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई हमारी, पाँच लीटर। तो हमें पूछा गया है, हमें पूछा है प्रारंभिक मिश्रण की मात्रा हमको बतानी है। तो प्रारंभ में हमारा टोटल मिक्सचर था कितना, थ्री प्लस फोर, ये था आपका टोटल सेवन यूनिट। ठीक है जी, थ्री प्लस फोर, तो एक यूनिट की वैल्यू आई है फाइव लीटर, तो सात पंजे पैंतीस लीटर हमारा मिक्सचर इनिशियल में रहा होगा। अब कहेंगे सर आप ये तो आंसर हमारा गलत आ रहा है, हमारा आंसर तो छप्पन लीटर था। अब देखिए मैंने आपसे कहा था ये यहाँ तक आपका थर्टी फाइव लीटर आया है। अब देखिए ये आपका फर्स्ट पार्ट जो था उसमें हमने 21 लीटर निकाल लिया था, तो 35 प्लस 21 ये कितना हो गया आपका 56 लीटर। सो ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। तो दोनों मेथड से बच्चों हमने आपको समझा दिया है, जो मेथड आपको इजी लगता है आप उससे कर लो। समझ गए आप? चलिए जी चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। एक चीज और दोबारा आपको कह दूं, सिक्स्थ क्वेश्चन इजी क्वेश्चन नहीं था, हर बच्चा उसे नहीं कर पाएगा। ठीक है जी, चलिए अब हम आ गए अपने सेवंथ क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, हमने आपको पहले भी कराया है, तो मैं इसको आपको बेसिक मेथड से ही सिखाने वाला हूं। ठीक है, एडवांस मेथड इसके लिए नहीं सिखाऊंगा क्योंकि इसमें बच्चे कंफ्यूज ज्यादा हो जाते हैं। चलिए क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, fresh fruit contains 70% of water and dry fruit contains 28% of water. How much dry fruit can be obtained out of 54 kg fresh fruit. देखिए इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल अपनी आम भाषा में समझिए। जो आपके ताजे फल होते हैं, जो आपके ताजे फल होते हैं, फ्रेश फ्रूट होते हैं, जब हम उन्हें धूप में सुखाते हैं तो उससे आपके क्या बनते हैं, उससे आपके सूखे फल बनते हैं, यानी ड्राई फ्रूट बनते हैं। ताजे फलों में दो चीजें होती हैं, एक तो होता है आपका वाटर, सेकंड थिंग होती है आपकी पल्प। ठीक है, जो रेशे होते हैं ना, और जब हम इन्हें सुखाते हैं तो क्या चीज सूखती है भाई, आपका जो पल्प है, पल्प में कोई चेंज नहीं आता, आपके चेंज आता है आपके वाटर में। सूखे जो फल होते हैं उसमें भी कुछ हद तक वाटर रहता है, लेकिन जब हम इन्हें सुखाते हैं तो सिर्फ वाटर की मात्रा कम होती है। तो अब हम अपने क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ताजे फलों में 70% पानी होता है, तो मैं इस चीज को यहां पे लिख लेता हूं, पल्प और वाटर की हम लोग बात कर रहे हैं। ताजे फलों में 70% पानी है, 70% यहाँ पे वाटर है, तो पल्प कितना होगा, पल्प आपका 30% होगा। अब आगे कह रहे हैं सूखे मेवों में 28% पानी होता है, सूखे जो ड्राई फ्रूट है उसमें 28% वाटर है, तो उसमें पल्प कितना होगा, पल्प होगा आपका 72%। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। ऊपर वाला जो हमने लिखा है ये ताजे फल के लिए लिखा है, और जो नीचे वाला हमने लिखा है वो सूखे फल यानी ड्राई फ्रूट्स के लिए लिखा है।
अब जैसा कि मैंने कहा कि सिर्फ चेंज किसमें आएगा, वाटर में चेंज आएगा, आपका पल्प तो चेंज रहेगा। तो मैं मान लेता हूं ताजे फल आपके एक्स हैं, सूखे फल आपके वाई हैं, भाई इसमें कुछ भी चेंज नहीं आएगा। तो मैं कह सकता हूं एक्स का जो 30% होगा वो किसके बराबर होगा, सूखे फल, सूखे फल को हमने वाई माना है, वाई के 72% के बराबर होगा। इस चीज को आप समझ गए हैं। 100 से आपका 100 कैंसिल, तो एक्स बटे में वाई, इसकी वैल्यू क्या आ गई आपकी 72 अपॉन में 30। ठीक है जी, एक्स और वाई का हमारा यहाँ पे RATIO मिल गया है हमें 72 अपॉन में 30। अब यहाँ पे आपको बताया है 54 किलो ताजे फल, हमें एक्स की वैल्यू दी है और हमसे पूछा है कितने सूखे मेवे प्राप्त किए जा सकते हैं। तो आप यहाँ से एक्स की वैल्यू को रख दीजिए, चौवन किलो यहाँ पे आप रख दीजिए, आपको मिल जाएगा कि सूखे फल आपको कितने प्राप्त होंगे। तो देखिए ये 18 से कैंसिल हो जाएगा, 18 तिया चौवन, 18 चौक बहत्तर, 30 की 3 से मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी y की वैल्यू आ जाती है आपके पास नब्बे बटे में चार। नब्बे बटे चार को आप सॉल्व करेंगे, साढ़े बाईस किलो आपको सूखे फल ड्राई फ्रूट्स प्राप्त होंगे अगर आप 54 केजी ताजे फल लेते हैं। तो गाइज ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन बच्चे अधिकतर इस क्वेश्चन में भी कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं, लेते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 8 पे। चलिए 8 क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं। ये बिल्कुल आपके सैलरी वाले क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन होते हैं, आराम से बच्चे कर लेते हैं। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, salaries of A and B are in the ratio four ratio three. A और बी की जो सैलरी है उसका RATIO आपको गिवन है। If the salary of each is increase by six thousand, अगर दोनों की सैलरी को छह हजार रुपये बढ़ा दें, the new ratio becomes five ratio four. What is A's present salary? आपको ए की प्रेजेंट सैलरी बतानी है। तो ये क्वेश्चन भी दोनों मेथड से हो जाएगा, लेकिन बच्चों को जो सबसे आसान मेथड लगता है, बेसिक मेथड लगता है, तो पहले उसी से कराते हैं आपको। तो मान लेते हैं इनकी जो सैलरी है वो four x and three x होगी, यहां से हमने मान लिया। इनकी सैलरी को हमें छः छः हज़ार रुपये बढ़ाना है, तो बढ़ा दीजिए, छः हज़ार रुपये दोनों की सैलरी हमने बढ़ा दी। न्यू RATIO क्या हो जाती है आपकी, फाइव RATIO फोर हो जाती है। आप x की वैल्यू निकाल लीजिए, जो भी x की वैल्यू आती है उसे 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको ए की जो है प्रेजेंट सैलरी मिल जाएगी। तो देखिए सॉल्व कर देते हैं आपके लिए, चार चौक सोलह, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि सोलह में से पंद्रह गए, यानी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, छः हज़ार रुपये आ गई। ठीक है, x की वैल्यू सिक्स थाउजेंड आ गई। अब आपसे ए की प्रेजेंट सैलरी पूछी है, तो ए की प्रेजेंट सैलरी है फोर एक्स, यानी कि चार की छः से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी चौबीस, चौबीस हजार रुपये। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल मेथड है, बेसिक मेथड। अब एडवांस मेथड भी अपना समझ लीजिए। क्या कह रहे हैं, चार और तीन के अनुपात में इनकी सैलरी थी पहले, हमने इनकी सैलरी को बढ़ा दिया, तो न्यू RATIO क्या हो गया आपका, फाइव RATIO फोर हो गया है।
दोनों की जो सैलरी है उसको हमने कितना बढ़ाया है, छः छः हज़ार रुपये बढ़ाया है। तो इनकी जो दोनों की सैलरी बराबर बढ़ रही है। यहाँ पर कितने का चेंज आ रहा है, यहाँ पर चेंज आ रहा है वन का, यहाँ पर कितने का चेंज आ रहा है, वन का। दोनों तरफ आपका वन यूनिट का चेंज आ रहा है। तो वन यूनिट कितने के बराबर है, वन यूनिट आपको दिए, दिया है कि ये छः हज़ार के बराबर है। ठीक है जी, क्योंकि ये जो चेंज आ रहा है ये छः हज़ार का चेंज आ रहा है और यहाँ पर हमें डिफरेंस पता चल रहा है वन का, तो एक यूनिट छः हज़ार के बराबर हो गया। और ए की सैलरी कितनी है, वो फोर यूनिट है, तो चार की छः से मल्टीप्लाई करेंगे, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, बिल्कुल बेसिक। अगर हमारी ratio सेम ना होती तो ये आप सीखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो सबसे पहले जल्दी से अपने बेसिक मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। P और Q यहाँ पे दो हैं, यहाँ पर उनकी जो सैलरी है वो फाइव RATIO थ्री में है। यदि प्रत्येक के वेतन में दो हज़ार की कमी कर रहे हैं इस बार, तो नया RATIO क्या हो जाता है, सेवन RATIO फोर हो जाता है। आपको P की वर्तमान सैलरी बतानी है, तो देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से सॉल्व करते हैं। फाइव एक्स थ्री एक्स, हमने इनकी सैलरी को मान लिया, हर किसी में से आपने दो हज़ार रुपये कम कर देने, उनकी सैलरी से कम कर दीजिए, नया RATIO आपका हो जाता है सेवन RATIO फोर। तो जल्दी से इसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो पाँच चौक बीस और सात तिया इक्कीस, इक्कीस में से बीस गए, यानी हमें x की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाएगी। आगे सॉल्व करते हैं, सात दूनी चौदह, चार दूनी आठ, चौदह में से आठ गए, ये बने आपके छः हज़ार रुपये। एक्स की वैल्यू आ गई आपकी सिक्स थाउजेंड। आपसे P की वर्तमान वेतन पूछा है तो x की वैल्यू सिक्स थाउजेंड आ गई है, तो P का जो वर्तमान वेतन है वो है फाइव एक्स, यानी पाँच की आप छः हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ गया आपका थर्टी थाउजेंड, यानी ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। I think मुझे लग रहा है कि इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपका बेसिक मेथड आपको ज़्यादा ईजी रहेगा, लेकिन एडवांस मेथड भी अपना समझ लीजिए। तो एडवांस मेथड आपका ये कहता है P और Q, इनकी जो सैलरी का RATIO था वो फाइव RATIO थ्री था, इनकी सैलरी में दो दो हज़ार की हमने कमी की और फिर नया RATIO क्या हो गया, सेवन RATIO फोर हो गया। ठीक है जी, अब यहाँ पे RATIO पे ध्यान दीजिए, कमी की जा रही है, पहले सैलरी पाँच यूनिट थी, अभी सात यूनिट हो गई है, पहले तीन यूनिट थी, यहाँ पे चार यूनिट हो गई है क्यू की सैलरी। दोनों की सैलरी को हमने दो दो हज़ार बराबर ही कम किया है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है दो का, यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है वन का, तो हमें इस डिफरेंस को बराबर करना होगा। ये हम कैसे बराबर करते हैं इसको समझिए, मैं ये चीज़ यहाँ पे हटा रहा हूँ, इसको बराबर करने का तरीका आप समझिए। यहाँ पर आप इन दोनों का डिफरेंस ले लीजिए, यहाँ पे जो डिफरेंस है यहाँ पे टू का है, यहाँ पे डिफरेंस थ्री का है, यानी कि इधर आप मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, इधर मल्टीप्लाई करेंगे आप टू से, तो आपकी न्यू RATIO निकल के आ जाएंगी। तो पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ, सात दूनी चौदह, चार दूनी आठ। ठीक है जी, तो ये आ गई आपकी पंद्रह, नौ, चौदह और आठ। अब देखिए इनका डिफरेंस बराबर हो गया है, पंद्रह और चौदह, यहाँ पर एक की कमी आ रही है, नौ और आठ, यहाँ पर भी एक की कमी आ रही है, और ये जो कमी आ रही है ये कितने की है, एक यूनिट की है, और एक यूनिट यानी कि दो हज़ार की कमी आ रही है।
तो पी का वर्तमान वेतन पूछा है, वर्तमान वेतन है उसका पंद्रह, नया वाला ही हमेशा आपको ratio लेनी है, वो है दो हज़ार रुपये, तो पंद्रह दूनी तीस हज़ार रुपये, ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। तो एडवांस मेथड से भी आपको बता दिया। ठीक है जी, चलिए चलते अपने आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में? What number must be subtracted from each term of ratio fifteen ratio eight. Fifteen ratio eight में से आप क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे ईच टर्म में से, so that the new ratio become two ratio one. Guys ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। सो गाइज ये थे आज के टोटल टेन क्वेश्चन। आई होप आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मिक्सचर मेथड को लेके अब आपका कोई डाउट नहीं होगा, फिर भी कोई डाउट है मुझसे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much guys.